हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं भाई? नॉलेज सर आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे। और देख सकते सकते हैं दोस्त, आप लोग स्क्रीन पे लिखा है an epitaph, जो कि क्लास ट्वेल्थ का पोएट्री सेक्शन से है और बहुत ही वीवीआई चैप्टर दोस्त, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर। हर साल पूछता है इसका समरी, एक्सप्लेनेशन, क्वेश्चन आंसर। तो दोस्त इसका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम डाल चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लेना, ठीक है। आज पढ़ते हैं प्रत्येक लाइन का, एक एक लाइन का हिंदी, ताकि दिमाग में सेट हो जाए और जब कल एग्जाम में एक्सप्लेन करने के लिए आए, फोर मार्क्स का आता है, तो आप आराम से एक्सप्लेन कर दें, ठीक है। तो सबसे पहले An Epitaph का मतलब क्या होता है, तो याद रखना इसका मतलब होता है एन इंस्क्रिप्शन। इसका मतलब होता है कि एन इंस्क्रिप्शन ऑन टॉम्ब, यानी जो समाधि लेख होता है, मकाबरा। देखो यहाँ पे लिखा है, जब कोई बंदा डेथ होता है तो उसको जहाँ पर दफनाते हैं ना, तो वही जो लिखते हैं ये उनके यादों में, यहाँ पे here lies good दिया ना, ओल्ड फ्रेड, यानी जो भी उसके यादों में हम लोग लिखते हैं उसके शिलालेख बोलते हैं, उसके मकाबरा पे, उसी को बोलते हैं Epitaph, ठीक है। ग्रेव जिसको कब्र बोलते हैं, और कब्र पे जिसके याद में कुछ लिखा जाए वहाँ पे, उसको Epitaph बोलते हैं। बहुत भी है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट। चलिए अब आगे देखते हैं भाई साहब मेरे प्यारे छात्र, नेक्स्ट। तो सबसे पहले दोस्त देखते हैं लेखक के बारे में, जिनका नाम है वाल्टर डेला मेयर, जो कि लिखे हैं Epitaph. उनका जन्म यहाँ पे देख लीजिए हुआ है 1873 में और मर गए हैं बेचारे 1956 में। बहुत ही अच्छे कवि थे, बेहतरीन कवि। He was well known, well known का मतलब होता है फेमस, बहुत ही प्रसिद्ध कवि हैं, नोवेलिस्ट भी हैं, उपन्यासकार, and short story writer of twentieth century, बीसवीं शताब्दी के बहुत ही विख्यात कवि हैं, उपन्यासकार हैं और छोटी-छोटी कहानियों के लेखक हैं। क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड, याद कर लीजिए, honoured him with the order of merit in 1953। 1953 में उन्हें क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड ऑनर्ड से क्या किया गया है, सम्मानित किया गया, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ही शोज his genius, वो अपनी प्रतिभा को दिखा रहे हैं। ही शोज his genius यानी कि अपनी प्रतिभा को दर्शा रहे हैं, बाय इविंसिंग, प्रकट कर, दिखाकर, क्या दिखाकर, फ्रेश इंटरेस्ट यानी कि जो ताजी रुचि है, इन ओल्ड थीम्स यानी पुराने मुद्दों में, पुराने टॉपिकों में, ठीक है, पुराने कहानियों में नई जान, नई रुचि को डाल रहे हैं। <clears throat> And the note of melancholy, melancholy बोलते हैं जिस जो उदासीनता, ऐसे कवि जो किसी सीन को, किसी चीज़ को देखकर बहुत ही इंस्टेंट जो फीलिंग हो सैडनेस का, उसी को मेलांकोली बोलते हैं। जब इंसान बहुत दुखित होता है उसको मेलांकोली बोलते हैं, ठीक है।
Runs through his poems, यानी उनकी कविता के माध्यम से वह क्या दिखा रहे हैं, किसी दृश्य को देखकर उनके अंदर से बहुत सैड फीलिंग हो रहा है, ठीक है, और उसी को इस कविता के माध्यम से वो पेश कर रहे हैं। अब आइए यहाँ पे an epitaph is a short poem, ये बहुत ही छोटा सा कविता है, composed by Walter de la Mare, जो कि वाल्टर डी ला मेयर के द्वारा लिखा गया है। हियर इस कविता में deals with the beauty of an old woman, वो एक पुरानी औरत है, सॉरी पुरानी का मतलब बुजुर्ग महिला है, जो कि बूढ़ी औरत के बारे में, उसकी खूबसूरती के बारे में यहाँ पे दिखा रहे हैं, बता रहे हैं। Who is no मोर, जो कि वह औरत अब जिंदा नहीं है, मर चुकी है। और बता रहे हैं what is the remarkable in the poem, और क्या उसकी याद है। रिमार्केबल का मतलब क्या होता है, याद करनी है, स्मरणीय, उसके कुछ बातों को याद करके यहाँ पे सबके सामने पेश कर रहे हैं। And is its melancholy tone and simplicity diction, यहाँ पे जो उनकी यह कविता है एक सुखद, सॉरी एक दुखद, आपको बता दें कि एक, आप मान लीजिए कि दुख भरी एक टोन में बयान करते हुए और सादगी, सोचिए सादगी भावना में, सादगी विचार में और दुखद अपने उदासीनता को प्रकट कर रहे हैं। बहुत भी आई मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखिए यहाँ पे पहला लाइन कितना बढ़िया है बाबू, फर्स्ट लाइन देखिए, कह रहे here lies a most beautiful lady, एक कब्र के पास बैठे हैं, उस कब्र में महिला लेटी है जिसकी मौत हो चुकी है, और वह जो महिला है ना, कह रहे हैं मोस्ट ब्यूटीफुल लेडी। अब मोस्ट जब लगता है ना दोस्त, ए मोस्ट का मतलब याद करना, ए मोस्ट का मतलब होता है ए वेरी ब्यूटीफुल, यानी एक बहुत ही खूबसूरत महिला वहां पे पड़ी है कब्र में, और उसको किस नाम से कर रहे हैं, light of a step and heart was she, या लास्ट में सी दिए हैं, कवि लोग ऐसा ही लिखता है दोस्त, उनका लिखने का तरीका ही अलग है। <clears throat> कह रहा लाइट ऑफ ए स्टेप का मतलब मनचली औरत, एंड हार्ट वाज सी यानी सारे लोगों के दिल की वो धड़कन थी, यानी गांव में वह बहुत ही प्रचलित थी। और लाइट ऑफ ए स्टेप का मतलब मनचली औरत हमेशा इधर उधर घूमती रहती थी, भटकती रहती, बट दिल की बहुत अच्छी थी, मतलब चरित्र उसका गंदा, घूमने का मतलब ये नहीं कि वो घुमक्कड़ थी, ये उधर उधर घूमती रहती थी, नहीं, <clears throat> उसकी ये आदत थी, बट दिल से बहुत अच्छी थी, उसका जो गुण था बहुत ही सराहनीय था। अब बोलेंगे I think, मुझे ऐसा लग रहा है कि she was the most beautiful lady that ever was in the west country. उनके हिसाब से यह जो औरत है वह पश्चिमी देश की सबसे खूबसूरत महिला है, जो आज तक फिर कोई औरत उतनी खूबसूरत जन्म नहीं ली है। इनका कहने का मतलब यह है। कौन बोले हैं? वाल्टर डी ला मेयर। चाहे तो आप एक्सप्लेनेशन भी कर सकते हैं कि in these lines the poet is indicating a certain grave, यानी सर्टेन ग्रेव का मतलब कि एक किसी खास कब्र के पास बैठे, एंड सेज, जिस कब्र में वह खूबसूरत महिला लेटी हुई है, यानी उसकी मौत हो चुकी है।
And in this grave a most beautiful woman is lying, इसमें बहुत ही खूबसूरत महिला उस कब्र में पड़ी है। Okay, and he further adds, और ये भी बता रहे हैं इस कविता के माध्यम से, that she had the habit of moving here and there and had soft heart. कवि आगे क्या कहते हैं कि उस महिला के चारों ओर घुमाने वाली तथा साफ दिल थी, यानी कि घूमने वाली, घुमाने वाली नहीं, वह महिला इधर उधर घूमने वाली थी लेकिन दिल की बहुत साफ थी। इस पंक्ति के माध्यम से बता रहे हैं। अकॉर्डिंग टू पोएट, कवि के अनुसार she was the most beautiful woman of Europe in her time. कवि के अनुसार वह अपने समय के यूरोप की सबसे खूबसूरत महिला है। बस यही सिंपल सा व्याख्या लाइन का आराम से आप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, दो ही स्टेंजा है। बट देखो इतना या कितना बढ़िया लाइन बोल रहे हैं, बट ब्यूटी वैनिशेस। यहाँ पे कितनी, कितना बढ़िया लाइन बोल रहे हैं वाल्टर डी ला मेयर जी कि बट सुंदरता जो है वो तो गायब होता है, एक ना एक दिन हर व्यक्ति की सुंदरता चली जाती है। इसीलिए कहते हैं मत कर इतना गुरु सूरत पे ए हसीना, मत कर इतना गुरूर सूरत पे ए हसीना, तेरे सूरत पे नहीं हम दीवानगियों पे मरते हैं। यानी कि लोग आपकी सूरत पे नहीं मरता है, आपकी सादगी पे मरता है, आपके गुण पे मरता है। इसीलिए सुंदरता पे घमंड मत कीजिए। ब्यूटी पासेज, यह सुंदरता या जो सुंदर औरत है ये भी मर गई, यानी कि हर व्यक्ति की सुंदरता गुजर जाता है। हाउएवर रेयर, चाहे वह रेयर इट भी, चाहे वो सुंदरता कैसा भी हो, कितना भी दुर्लभ क्यों ना हो, चाहे आप मोस्ट हैंडसम मैन हो वर्ल्ड के, आप कहे नहीं सऊदी के सबसे हैंडसम व्यक्ति हैं या ऋतिक रोशन है या सलमान खान है, सबको मर जाना है दोस्त। Handsome is that handsome does, सुंदर वह नहीं जो सुंदर दिखता है, सुंदर वह है जो सुंदर काम करता है, ठीक है। एंड when I crumble, और जब मैं मर जाऊंगा, बोले कि और जब मैं नहीं रहा इस दुनिया में, तो हु विल रिमेंबर, तो कह रहे हैं कि अगर मैं इस दुनिया से चला जाऊंगा तो इस खूबसूरत महिला को भी कोई याद करने वाला नहीं रहेगा। इतनी खूबसूरत महिला, बताइए, इसकी भी सुंदरता गायब हो जाएगी, ये भी मर गई। चाहे वो कितना भी सुंदर व्यक्ति हो, मरना ही है। दुनिया से हर व्यक्ति को जाना है, बस उसका गुण कर्म रह जाता है जिससे वो जाना जाता है। तो हु विल रिमेंबर, अब इस औरत को याद कौन करेगा? This lady of the west country. ओ जब दुनिया में, ओ जब दुनिया में मैं ना रहा तो तुम्हें कौन याद करेगा? क्या जी?
Explanation देखिए कितना बढ़िया। In these above lines the poet says however rare beauty is but vanish with the passage of time. उपरोक्त पंक्तियों में कवि क्या कहता है कि सुंदरता कितना भी अनुपम क्यों ना हो, चाहे वो सुंदर मतलब ऐसी सुंदरता जो विश्व में कहीं ना हो, फिर भी समय के साथ वह एक ना एक दिन चाम झूल ही जाएगा और यह सुंदर चेहरा एक दिन इस चेहरा पे झुड़कियां पड़ जाएगी, शाइनिंग आ जाएगा, एज ऑफ शाइनिंग, ठीक है, यानी ये चमड़ा झूल जाएगा, ठीक है, इसलिए इस पर घमंड ना करें। He afraid that after his death, और इस बात से भी डरा है कि उसकी मृत्यु के बाद नो वन विल रिमेंबर, कोई याद नहीं करेगा that woman of Europe, Europe की उस महिला को, who was must most beautiful, जो कि बहुत ही मस्ट नहीं मोस्ट ब्यूटीफुल, जो कि खूबसूरत वो महिला है, most beautiful, but she is now no more. देखिए अब वह महिला भी नहीं रही। कवि को डर है कि उसकी मृत्यु के बाद यूरोप के उस महिला को याद नहीं करेगा कोई, जो बहुत सुंदर थी लेकिन अब वह नहीं है, यानी मर गई है। और हर व्यक्ति को एक ना एक दिन मर जाना है। दोस्त मौत से किसकी यारी है यार, आज मेरी बारी है कल तेरी बारी है। चल मेरे भाई, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना, ओके दोस्त। और मैं नवलेश सर हर समय हर जगह आपकी सेवा के लिए, आपकी खिदमत के लिए मैं हाजिर हूँ। Okay, thank you very much video देखने के लिए।